खाने के बाद कुछ मीठा खाना तो हम सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है, तो अगर मीठा ही खाना है तो क्यों ना कुछ हेल्दी बनाया जाए। तो आज हम बनाएंगे घर पर बहुत ही टेस्टी fruit क्रीम। ये बहुत ही झटपट बनकर तैयार होती है और इसे आप एक बार बनाकर तीन से चार दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। fruit क्रीम तैयार करने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में हम डालेंगे दो कप जितना दूध। इस दूध को मैंने सुबह एक बार गर्म कर दिया था, अभी दूध एकदम रूम टेम्परेचर पर है। तो अभी हम इसमें से एक चौथाई कप दूध को अलग निकालेंगे और इसमें ऐड करेंगे हम दो चम्मच जितना ये कस्टर्ड पाउडर। मैंने ये वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग किसी भी फ्लेवर का ले सकते हैं। पूरे कस्टर्ड पाउडर को इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे जब तक इसमें लम्स ना रहें। कस्टर्ड पाउडर को इसमें मिक्स करने के बाद अभी हम गैस के फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसे एकदम धीमी धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए मिक्स करेंगे। आप देखेंगे कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद दूध जो है वो बहुत ही जल्दी थिक होने लगता है। तो इस स्टेज पर आपको इस दूध को चलाना बंद बिल्कुल नहीं करना है, अदरवाइज़ ये जो दूध का मिक्सचर है वो नीचे तले में लग जाएगा। तो बस इसे लगातार चलाते रहें जब तक कि मिक्सचर में एक उबाल ना आ जाए। जब मिक्सचर में इस तरीके से एक उबाल आ जाए तब हम इसे कम से कम दो से तीन मिनट के लिए एकदम लो टू मीडियम गैस के फ्लेम पर अच्छे से पकने देंगे। अदरवाइज़ हमने जो इसके अंदर कस्टर्ड पाउडर डाला है उसका कच्चा टेस्ट इसमें आएगा। तो मैंने इसे अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है और आप देख सकते हैं पहले के कंपैरिजन में दूध जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्रीमी दिख रहा है। तो बस अब हम इस मिक्सचर को और ज़्यादा नहीं पकाएंगे। इस स्टेज पर हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। जब तक दूध का मिक्सचर ठंडा हो रहा है तब तक हम एक मिक्सिंग बोल में डालेंगे एक कप जितनी व्हिपिंग क्रीम। व्हिपिंग क्रीम जो है वो एकदम ठंडी होनी चाहिए। अभी हम इस क्रीम को एक इलेक्ट्रिक बीटर की सहायता से अच्छे से फेंटेंगे। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो आप इसे हैंड विस्कर से भी फेंट सकते हैं, बट उससे इसमें टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है। तो आप देख सकते हैं इसे मैंने दो से तीन मिनट के लिए फेंटा था और अभी जो क्रीम का मिक्सचर है वो काफ़ी थिक हो गया है। तो बस अभी हम इस स्टेज पर इसमें ऐड करेंगे आधा कप जितना ये कंडेंस मिल्क, यानी कि मिल्क मेड। इसे आप इजीली घर पर बना सकती हैं, अदरवाइज़ चाहें तो मार्केट से भी ला सकती हैं। कंडेंस मिल्क डालने के बाद इसे एक बार वापस से कुछ सेकंड के लिए फेंट लेंगे। हमें इसमें अलग से एक्स्ट्रा मीठा नहीं डालना है क्योंकि कंडेंस मिल्क ऑलरेडी काफ़ी मीठा होता है। पूरे कंडेंस मिल्क के डालकर मिक्स करेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने दूध और कस्टर्ड पाउडर का मिक्सचर जो अभी हमने ठंडा होने के लिए रखा था। पूरे मिक्सचर को इसमें डाल देंगे और अब हम इसे वापस से कम से कम दो मिनट के लिए अच्छे से फेंट लेंगे जब तक कि हमारा जो क्रीम का मिक्सचर है वो अच्छा फ्लफ़ी ना हो जाए।
तो ये आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे से हमारी क्रीमी मिक्सचर बनकर तैयार हुआ है। तो ये हमारी fruit क्रीम के लिए क्रीम तो तैयार है। एक बार स्पैचुला की सहायता से सभी साइड से इसे अच्छे से क्लीन कर देंगे। अभी हम इसमें ऐड करेंगे फ्रूट। तो फ्रूट में सबसे पहले मैंने लिए हैं थोड़े से अनार के दाने, साथ ही लिए हैं थोड़े से कटे हुए अंगूर, और मैंने लिया है यहाँ पर एक कटा हुआ संतरा यानी कि ऑरेंज, दो बारीक कटे हुए बनाना यानी कि केले, साथ ही हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ सेब, थोड़ी सी बारीक कटी हुई कीवी। आप इसमें फ्रूट्स अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जो भी फ्रूट्स आपको ज़्यादा खाना पसंद है वो आप इसमें ज़्यादा डालें। वैसे इस fruit क्रीम के अंदर बनाना का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा बनाना डालकर भी इसे सिंपली बना सकते हैं। तो सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी ये जो fruit क्रीम है वो ज़्यादा ठंडी नहीं है, तो इसे हम थोड़ा टाइम ठंडा करने के बाद सर्व करेंगे। तो इस fruit क्रीम को कम से कम एक घंटे के लिए मैं फ्रिज में रख दूँगी। फ्रिज में रखने के बाद एक घंटे बाद इस ठंडी ठंडी क्रीम को आप सर्व करें। यकीन माने बच्चे हों या बड़े, इस डेज़र्ट को उंगलियां चाट चाट कर खाने वाले हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस डेज़र्ट को बनाने में आप शुगर का यूज़ ना करें तो आप इसकी जगह शहद भी इसमें डाल सकते हैं। अभी सबसे लास्ट में इसमें थोड़े से फ्रूट डालकर इसे गार्निश करेंगे। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। एक बार फिर से मिलेंगे हम इसी तरीके की एक और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।